I welcome you back again in my channel Geesa Education. I am Sandeep Sharma in front of you and today we are going to move further. आज हम लोग क्या बात करेंगे, देखिए लास्ट वीडियो में हम लोगों ने बात की थी कि रिफ्लेक्शन concave और convex mirror में किन किन प्रकार से होता है। देखिए जितने भी जनरल केस हैं वो मैंने डिस्कस कर दिए हैं, कुछ कॉम्पिटिटिव केस बचे हैं उसमें जो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखिए वीडियो मैं ऐसे डिज़ाइन कर रहा हूँ कि whatever the part of the school level I am trying to finish it in one particular video. इसके बाद जब मैं न्यूमेरिकल्स पार्ट स्टार्ट स्टार्ट करूँगा या कोई और इसके आगे वाला पार्ट स्टार्ट करूँगा तो एक कॉम्पिटिटिव लेवल का, एक नीट का, जेई मेंस और फिर एडवांस के लिए तो बात अलग है, ये सारी चीज़ों का एक अलग से वीडियो बनेगा, ठीक है, जिसमें कुछ और ऐसे टॉपिक्स हैं जो स्कूल लेवल पे कवर नहीं होते हैं वो मैं कवर करूँगा और उसके न्यूमेरिकल्स भी हम लोग करेंगे। तो मैं नहीं चाहता कि स्टार्टिंग से ही चीज़ें इतनी डिफ़िकल्ट हों आपके लिए, at least you get familiar with the subject. And क्योंकि देखिए कोई भी चीज़ इंसानी दिमाग के लिए मुश्किल नहीं है, बशर्ते वो चीज़ों को सही से समझ ले और सही ढंग से समझने के बाद उसको सही तरीके से प्रोसेस करे। स्टार्टिंग से अगर चीज़ें बहुत डिफिकल्ट कर दी जाएंगी then there is a chance that you might lose your interest in between. Okay, <clears throat> by not wasting any more time, today as we have already gone through the reflection of light through the concave and convex mirror, just all the general cases, okay, all that. So today we are going to, uh, form a mirror formula. Mirror formula जो हमारे पास आया है वो कैसे आया है हम ये जानेंगे, बहुत ही दिलचस्प, बहुत इंटरेस्टिंग है ये। जल्दी से समझेंगे कि Mirror formula कैसे डेवलप हुआ है। Mirror formula, let me write it down. It is, we are talking about mirror formula, ठीक है। Mirror formula ये कैसे डेवलप होगा देखिए, ठीक है। देखिए Mirror formula अगर हम लोग गौर करें, क्या कर सकते हैं हम लोग चीज़ों को समझने के लिए। देखिए बड़ा ही सिंपल तरीका है। सबसे पहले हम लोग एक अपना concave मिरर बनाएंगे। बना लिया भाई, ये concave मिरर है। इस प्रकार से हम प्रिंसिपल एक्सिस बना लेते हैं अपनी। Okay, this is the principal axis we have got, और ये इसका पोल है। सपोज़ ये किसी कर्वेचर का ही किसी सेंटर, जो एक स्फीयर का कर्वेचर होता है वही स्फीयर का सेंटर मान लेंगे, उसके आधे पर फोकस होगा। ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ये फोकस है। एक ऑब्जेक्ट ऐसा करते हैं, कहीं पे भी रख देते हैं, मान लेते हैं यहाँ पे हम लोग एक ऑब्जेक्ट रख देते हैं, ठीक है। इस ऑब्जेक्ट को ज़रा मैं स्ट्रेट बना लूँ। Okay, let me draw it straight. So this is the object we have got. इसका नाम दे देते हैं हम लोग ए बी, ठीक है। अब जरा देखते हैं इसकी इमेज बनाते हैं। मुझे पता है beyond centre of curvature, I hope till now whatever the image formation in the ray diagrams I have discussed in the previous very video, you have gone through it and you have learned by heart all of them. It's very important dear.
ये सारी चीज़ें तुम्हारे दिमाग में होनी चाहिए, ठीक है। इमेज फॉर्मेशन अगर क्लियर होगी, कब कौन सा ऑब्जेक्ट कहाँ रखा होता है, उसकी इमेज कहाँ बनती है, then it will really very beneficial for you to find out, because it will make yourself capable and the same time it's going to help you out again in solving out the problems. Okay, so let's see how we can do it. यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ठीक है, एक रे सीधी फेंकते हैं, ये सीधी गई भाई, फोकस से जाएगी, as you know this very well. Okay, और दूसरी रे मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर से भेज के काम कर देता हूँ। वैसे तो चाहो तो मैं कहीं से भेज सकता हूँ, भेज देते हैं चलो सेंटर ऑफ कर्वेचर से। ये ऐसी रे चली गई, ठीक है, ये रे ऐसे टकरा कर ऐसे ही वापस आ जाएगी, ठीक है, यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही हैं तो यहीं पे इमेज बनेगी। तो इमेज हम लोग पूरी पूरी बना देते हैं, हालांकि ये इमेज हेड की बनती है लेकिन फिर हर एक पॉइंट की ऐसे ही बनती है। तो अब मैं इसका नाम दे देता हूँ इस इमेज का ए डैश बी डैश, ये इमेज हो गई, ठीक है। सारी लेंथ मेजर कर देता हूँ। देखिए लेंथ जो भी हमको मेजर करनी है वो हमको पोल से करनी होती है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, मैं पोल पे एक लाइन खींच देता हूँ ताकि आपको याद रहे कि पोल से ही हमको सारी चीज़ मेजर करनी है, है ना, ठीक है। अब देखिए ऐसा है, ये वाली जो लेंथ है ये क्या चीज़ की लेंथ है भाई, यहाँ ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस है, तो ये ऐसे लिख देते हैं भाई ऐसे करके, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है। एज वी नो दैट इसको हम लोग यू से डिनोट करते हैं। इसी प्रकार से ये लेंथ देखो, इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, ये लेंथ पोल से सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में रेडियस ऑफ कर्वेचर होती है, तो क्यों ना मैं इसको ऐसे लिख दूं, इसको हम लोग रेडियस ऑफ कर्वेचर लिख दें या टू टाइम्स फोकस लिख दें, हमें पता है टू टाइम फोकल लेंथ होती है ये, ओके। और देखिए ये इमेज के डिस्टेंस है, तो इसको हम लोग इमेज के डिस्टेंस लिख देते हैं, ये ऐसे करके वी बोल देते हैं इसको, ठीक है ना। तो वी आ गया, यू आ गया, टू एफ आ गया, ये सारी चीज़ें आ गई हैं। अब साइन कन्वेंशन के साथ हमें चीज़ें करनी होंगी, तो इस साइन कन्वेंशन के साथ क्या है, यानी चीज़ों को कब प्लस लेंगे कब माइनस लेंगे। देखो तुम्हें एक्सेस याद है, if you know, if you, if you can recall the axis, जैसा कि आप ग्राफ बनाया करते थे, याद नहीं, एक आप एक्स पॉजिटिव बनाते थे, जीरो से इधर पॉजिटिव लेते थे, इधर बाकी सब चीज़ जो थी वो नेगेटिव लेते थे, है ना। ऊपर जो है वाई लेते थे आप पॉजिटिव, इधर नीचे जो लेते थे वाई नेगेटिव। उसी प्रकार से ये कन्वेंशन यहाँ भी देखिए, मैंने इसीलिए ये खींच दिया है। Okay, this is the dotted line and this can act as a Y axis and this principal axis can act as a X axis. तो यानी इस पोल से जो भी इधर कुछ मेजर करेंगे, या ये कहें कि इस मिरर के जो भी राइट में मेजर करेंगे आप, वो सब पॉजिटिव लिया जाएगा, ऑलवेज रिमेंबर। और जो भी चीज़ आप मिरर के लेफ्ट में मेजर करेंगे वो सब चीज़ें नेगेटिव ली जाएंगी, ठीक है। तो ये तो लेफ्ट राइट की बात हुई, यानी पोल से इधर जो मेजर कर रहे हो, यानी मिरर से लेफ्ट मेजर जो कर रहे हो वो सब नेगेटिव है, जो मिरर से राइट मेजर कर रहे हो या पोल से राइट मेजर कर रहे हो वो सब जो है पॉजिटिव है, ठीक है। तो इसीलिए एक बात आप याद रखिए, चाहे concave मिरर हो या convex मिरर हो, एक बात बड़ी कॉमन है कि ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस हम लोग कन्वेंशनली ये एक नियम बना लिया है, हम लोग हमेशा लेफ्ट में रखते हैं ऑब्जेक्ट, तो हमेशा ऑब्जेक्ट हम लोग नेगेटिव लेते हैं, ठीक है। अभी न्यूमेरिकल्स जब शुरू होगा तो मैं ये सब और बेसिक चीज़ें आपको बता दूंगा जिससे आपको और फ़ायदा हो जाएगा, ठीक है। अभी आप ये देख लीजिए कि अभी जो मैंने पॉजिटिव नेगेटिव बताया उस हिसाब से मैं इसका साइन रखूँगा, ठीक है। फिर मैं आगे जब क्वेश्चन करने जाऊँगा then I will be clarifying you more that how the numericals should be solve and what are the things you have to keep in mind. Okay, तो देखिए ये ऑब्जेक्ट की लेंथ है, ऑब्जेक्ट कितनी दूरी पे है, ये रेडियस ऑफ कर्वेचर है, ये इमेज की डिस्टेंस है, है ना। अब देखिए ऐसा है, मैं जो दो ट्रायंगल कह रहा हूँ यहाँ पे, वो दो ट्रायंगल आप एज्यूम कीजिए, ए बी सी और A dash B dash C, ठीक है। यानी A B C I am talking about and A dash B dash C. If you talk about these two triangles, can't you see that these two triangles are similar to each other? How can we say that? This angle is equal to this angle, okay, vertically opposite, and this angle is equal to this angle, 90 degree. So by AA similarity, these two triangles are similar. In fact जब दो एंगल सिमिलर होते हैं तीसरा अपने आप बराबर हो जाता है, यानी ये वाला जो एंगल है यानी ए बी सी बराबर इस वाले एंगल के हो जाएगा, यानी A dash B dash C के, है ना। वो सब चलिए सिमिलैरिटी की बात है। सिमिलैरिटी क्यों कह रहा हूँ, what is the use of similarity? When the triangles are similar, you have gone through in 10th, then their sides will be proportional. यानी दो सिमिलर ट्रायंगल के साइड जो होते हैं प्रोपोर्शनल होते हैं। आई होप कि आपने ट्रायंगल्स मैथमेटिक्स में अच्छे से किया था, बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये चीज़ें बड़ी कॉमन है, कुछ ऐसा नहीं है, कुछ चीज़ें पीछे की भी लगा करती हैं, नाइन टेंथ की भी कुछ चीज़ें लगती हैं, आप उसे ध्यान रखेंगे, ठीक है। ज़रूरत पे मैं बताता रहूँगा, don't need to worry for that, ठीक है। ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं, इनके साइड प्रोपोर्शनल हैं। साइड प्रोपोर्शनल कैसे देखे जाते हैं यार, जो दो एंगल आपस में बराबर हो ना, तो दोनों करस्पॉन्डिंग ट्रायंगल्स के, ठीक है, तो उनके अपोजिट जो साइड होती है वो सिमिलर, सिमिलर देखी जाती है। मान लेते हैं एक ट्रायंगल ये है ए बी सी और एक ट्रायंगल ये है A dash B dash C dash. तो अगर ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर है और ये वाला एंगल ये वाले करस्पॉन्डिंग एंगल के बराबर है दूसरे ट्रायंगल के, तो इसके अपोजिट साइड क्या है, ए सी, और इस एंगल के अपोजिट साइड क्या है, ए डैश सी डैश। ये आपस में प्रोपोर्शनल होंगी भाई, यही मतलब है सिंपल सा। ये एंगल के अपोजिट बी सी है, ये एंगल के opposite B dash C dash है, यानी ये भी कह सकते हो कि B C upon B dash C dash भी प्रोपोर्शनल होंगी। यही चीज़ हमें यहाँ लगाना है। ये एंगल के अपोजिट साइड ए बी है, ये वाले एंगल के opposite side A dash B dash है, तो ये आपस में प्रोपोर्शनल होंगी, यानी ए बी प्रोपोर्शनल होगी ए डैश बी डैश के, ठीक है। इसी प्रकार से ये वाले एंगल के अपोजिट ए सी है लिख लेते हैं भाई। और ये वाले, इस वाले 90 डिग्री के अपोजिट जो दो एंगल आपस में करस्पॉन्डिंग बराबर हों दो ट्रायंगल्स के, उनके अपोजिट साइड प्रोपोर्शनल होंगी, वो देखनी होंगी आपको। ओके, तो इसके अपोजिट, इस वाले एंगल के अपोजिट ए डैश सी है, तो उसे लिख लीजिए भाई ए डैश सी। ओके, तीसरी साइड और बचती है, एक ये वाली बचती है, एक ये, but it is not relevant, it is not relevant to the matter we are discussing, तो वी आर लीविंग इट, हमें उससे मतलब नहीं है। अब देखो यार क्या करो, ये ए सी जो है, वैसे ही ये A C A B A dash B dash है क्या, मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए ये ए बी जो है एक्चुअली ये ऑब्जेक्ट की साइज़ है आपकी, कि ऑब्जेक्ट कितना लंबा है। A dash B dash size of the image है, है ना। तो इसको आप चाहें तो वैसे भी लिख सकते हैं इनफैक्ट, बट अभी आप रुक जाइए, अभी हम लोग डिस्कस करेंगे, अभी ध्यान से देखो। देखिए ए सी और ए डैश सी को whatever the things we have got like two F, V, U, इनके टर्म्स में लिखना है। कैसे करोगे, सोचो, दिमाग लगाओ। ये लेंथ अगर हमें ए सी चाहिए, ये वाली लेंथ चाहिए, तो क्यों ना मैं लिख लूँ ये वाली लेंथ माइनस ये वाली लेंथ। ये वाली लेंथ में ये वाली मेहनत करोगे तो यही तो आ जाएगी। ऐसा क्यों कर रहा हूँ, ताकि अपने सारी चीज़ों के रिस्पेक्ट में जो हमारे पास हैं उनके रिस्पेक्ट में ये चीज़ें आ जाएं। Okay, so A C can be written as, मैं लिख ले रहा हूँ इसको A P this length minus P C, ठीक है। इसी प्रकार से ए डैश सी ये लेंथ चाहिए, तो एक काम करो, ये वाली लेंथ में अगर ये वाली लेंथ माइनस कर दोगे तो ये लेंथ आ जाएगी, यानी इसको लिख लिया मैंने P C minus A dash P, ठीक। कोई कंफ्यूजन है? अब एक काम करो यार, ये ए पी है क्या, जरा गौर करो। ए पी है तुम्हारा, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, ए पी क्या है, ए पी है तुम्हारा ऑब्जेक्ट की लेंथ you, ठीक। साइन की भी बात करेंगे। इसी प्रकार से पीसी क्या है, पीसी क्या है, ये रेडियस ऑफ कर्वेचर है। ओके, तो मैं पीसी को लिख दे रहा हूँ आर, या मैं इसको लिख दे रहा हूँ टू टाइम्स एफ, ठीक। और इसी प्रकार से ए डैश पी क्या है, दैट इज वी, इमेज की लेंथ, तो ए डैश पी को मैं लिख दे रहा हूँ वी, ठीक है। देखिए ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस को हम लोग यू से, इमेज की डिस्टेंस को वी से, और रेडियस ऑफ कर्वेचर तो भाई आपका टू टाइम्स फोकल लेंथ होता ही है। साइन की बात कर लेते हैं। देखिए हम ये सारी चीज़, चाहे यू हो, चाहे रेडियस ऑफ कर्वेचर हो, या टू टाइम्स फोकस लेंथ हो, या इमेज डिस्टेंस हो, ये सब हम लोग पोल से इधर नाप रहे हैं ना लेफ्ट साइड में, इसलिए सब कुछ नेगेटिव होगा, यानी सबके सामने नेगेटिव लगा दो भाई, ये ऐसे लगा दिया, ठीक है, समझ में आया। अब ये सारी वैल्यू जो है आपके पास यहाँ पुटअप कर दीजिए जैसी हैं विद साइन, ठीक है। तो ए पी को लिख लिया आपने माइनस यू, ठीक है, माइनस पी सी को लिख लिया आपने माइनस टू टाइम्स फोकस, ठीक, नीचे आ जाओ, पी सी तो माइनस टू टाइम्स एफ है ही, माइनस ए डैश पी, तो ए डैश पी आपका माइनस वी है, रख दो, ये क्या हो जाएगा भाई minus U plus two times F, minus minus plus हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा minus two times F plus V. इतनी बात समझ में आई आपको, ये बात क्लियर हुआ आपको, ठीक है। अब इतनी चीज़ें क्लियर हो गई हैं तो इतना आप रिजल्ट याद रखिएगा, A B upon A dash B dash ये वैल्यू के बराबर आ गया, इसको वन करके लिख लीजिए। ओके, लेट्स मूव फर्दर। मैं ये चीज़ मिटा दे रहा हूँ, ठीक है, ये चीज़ आपको ऑलरेडी अंडरस्टूड है, आप नहीं है तो इसको आप कहीं लिख लीजिएगा। ओके, मैं मुझे पास जगह जगह कम है तो मैं मिटा रहा हूँ इसको। तो मैं अब क्या करने जा रहा हूँ, मैं और दो और ट्रायंगल की चर्चा करने वाला हूँ। How can we bring in concern to that. आप या ऐसा कीजिए, पोल को ज्वाइन कीजिए पहले इस ऑब्जेक्ट से। तो पोल को अगर मैंने ज्वाइन किया तो ये हो गया, और इसी प्रकार से इमेज के हेड को भी आप पोल से ज्वाइन कर दीजिए। ये समझ में आई बात, देखिए ध्यान से, ठीक है, इतना क्लियर हुआ। अब दो दूसरे ट्रायंगल आप लीजिए, कौन से दो ट्रायंगल आपको लेने हैं याद रखिए, आपको लेना है ए बी और पी, यानी ये वाला ट्रायंगल, ये वाला ट्रायंगल ए बी और पी, ये वाला ट्रायंगल आपको लेना है, और ट्रायंगल लेना है ए डैश पी और बी, ये वाला ट्रायंगल लेना है, ठीक है। साफ साफ यार मिटार के बना लो, है ना, हम चाहें तो बाकी चीज़ें मिटार भी सकते हैं ताकि ये फिगर और इजी हो जाए, लेकिन आप इसी में देख लीजिए ए बी और पी, बाकी सब मिटार दो, केवल इन दो ट्रायंगल को याद रखो। ये दोनों ट्रायंगल भी सिमिलर है, कैसे भाई, जितना एंगल बनाते हुए रे आएगी उतने एंगल बनाते हुए जाएगी, ये दोनों एंगल तो ऐसे ही बराबर होंगे आपस में। बाकी दो नब्बे डिग्री है तो नब्बे के अपोजिट वाला साइड ये है, इधर नब्बे के अपोजिट वाला साइड ये है, दोनों प्रोपोर्शनल होंगे, सिमिलर तो हैं ही, तो एक दो, ये दो एंगल बराबर हो गए आपके, और ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर हो गया, है ना, और तीसरा एंगल तो अपने आप ही बराबर हो जाता है, यानी ये वाला एंगल मैं यहाँ ऐसे कर देता हूँ डबल, और ये वाला एंगल आपका, ठीक है। तो साइड जो प्रोपोर्शनैलिटी लिखनी है वो लिख लीजिए, ट्रायंगल में बोल रहा हूँ A B P and A dash B dash P, ये तो ये दोनों सिमिलर हैं, मैं डिस्कस नहीं करूंगा क्यों सिमिलर हैं, आपको समझ में आ गया। बस सीधे मैं लिख रहा हूँ साइड प्रोपोर्शनल जो हैं, तो मैं लिख रहा हूँ, इसमें लिखेंगे A B upon A dash B dash, इस वाले एंगल के अपोजिट साइड ये, और इस वाले एंगल के, क्योंकि ये दोनों एंगल बराबर हैं तो इनके साइड, साइड अपोजिट प्रोपोर्शनल होंगे, ए डैश बी डैश के प्रोपोर्शनल होगी। इसी प्रकार से बाकी हमें ये वाली साइड से मतलब है, है ना, तो ये वाली इस एंगल के अपोजिट साइड ये वाली है जिसको हम लोग ए पी लिख देते हैं, ए पी, और उसी प्रकार से ये वाले एंगल के अपोजिट साइड जो है ए डैश पी है, इसको ए डैश पी लिख देते हैं, ठीक है। ये अपने से करना है, बिना अपने से किए काम नहीं बनेगा। अब ऐसा है, ए पी क्या है भाई, ए पी है क्या, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस, तो लिख लो, डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ यू, ठीक, और वो भी कैसा, माइनस में, क्योंकि ये माइनस होता है यू। इसी प्रकार से A dash P, A dash P ये है, ये क्या है, इमेज के डिस्टेंस है, तो इसको वी लिख दीजिए और ये भी नेगेटिव होगा। अब ये दोनों नेगेटिव नेगेटिव कट गए आपस में, है ना, कट गए तो इनको हटा दो भाई, ये you by we हो गया। अब यहाँ पर हमारे पास स्टेटमेंट आ गया A B upon A dash B dash is equal to U by V, और यहाँ पे A B upon A dash B dash आ रहा था, ये minus U plus two F minus two F plus V. अब ऐसा करो, ये दोनों बराबर हैं दो इक्वेशन में, ये वाले इक्वेशन में और ये वाले इक्वेशन में, ये दोनों बराबर हैं, तो इसका मतलब ये इस चीज़ के बराबर होगा। तो अब मैं इन दोनों को बराबर करके बाकी सॉल्व कर दे रहा हूँ, ठीक है। मैं ऊपर कर दे रहा हूँ, यहाँ मिटा दे रहा हूँ मैं सब चीज़ें जो खास खास नहीं थी, इनको मैं हटा दे रहा हूँ यहाँ से। थोड़ा सा मिरर का पोर्शन भी हटा दे रहे हैं क्योंकि बस अब सॉल्व करना है, ठीक है। तो मैं लिख दे रहा हूँ you by we, उसमें पीछे आर दिखाई दे रहा है आपका, हाँ ठीक है, एकदम दिखाई दे रहा है। U by V is equal to minus U plus two F, ध्यान से देखना, upon minus two F plus V. अब ऐसा करो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, ये पूरा चीज़ इससे मल्टीप्लाई कर लो, ये पूरा इससे कर लो, तो ये उससे हो जाएगा, तो U minus two F plus V is equal to V minus U plus two F, ठीक। अंदर मल्टीप्लाई कर लो तो माइनस टू एफ यू, ठीक, प्लस यू वी, इधर मल्टीप्लाई हुआ equal to minus U V, और ये हो गया प्लस टू एफ वी, हो गया। अब ऐसा है, यू वी को तुम इधर ले आओ क्योंकि ये नेगेटिव you we है, ये पॉजिटिव you है, तो जब इधर आ जाएगा दो, दोनों जुड़ जाएंगे आपस में, और इस टू एफ यू को उधर ले जाओ। तो अगला स्टेप जो होगा वो कैसा दिखाई देगा वो मैं यहाँ कर दे रहा हूँ, इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, इसकी अब कोई ज़रूरत नहीं है, है ना। इसको आप अपनी तरफ से पीछे देख लीजिएगा, I hope ये आप कर रहे होंगे धीमे धीमे। तो मैं इसको यहाँ सॉल्व करता हूँ, इसको मैं उधर ले जा रहा हूँ डायरेक्ट, और इसको मैं इधर ले जा रहा हूँ, तो ये हो जाएगा two U V is equal to two F U plus two F V. यहाँ पे यार टू एफ कॉमन ले लो, तो ये हो गया you plus we, और यहाँ तो टू you we था ही, टू से टू हटा दो, यहाँ पे हटा दें, टू से यहाँ हटाओ, यहाँ भी टू हटाओ, ख़त्म। अब क्या करो, ये you we से डिवाइड कर दो इधर, या पूरे इक्वेशन में दोनों तरफ you we से डिवाइड कर दो। You we से डिवाइड कर दोगे तो सारी, या you we से डिवाइड कर देते, या फिर तुम अगर ऐसा है, क्योंकि कंफ्यूज मत होइए, ये एक ही चीज़ है, एक बात कहने के दो तरीके हैं। या तो मैं कहूँ you we से डिवाइड कर दो, या मैं कहूँ ऐसा करो कि एफ को तुम यहाँ ले आओ और इसको तुम यहाँ ले जाओ, तो भी बात वही हो जाएगी। तो यहाँ you we, तो ये हो जाएगा वन अपॉन एफ, जब ये नीचे आएगा क्योंकि, और ये you we उधर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा U plus V upon U V, ठीक है। Let me see the clarity, ठीक है, ज़्यादा तो नहीं आ रही है, इसको मैं ऊपर लिख दे रहा हूँ। तो ये आ गया आपका one plus F is equal to U plus V. अब दोनों को सेपरेट कर दो, ठीक है, तो दोनों को सेपरेट कर दोगे, ऊपर देख लो यहाँ पे, दोनों को सेपरेट करके लिखोगे तो one upon F is equal to ये हो जाएगा वन। अरे यार, जब u को आप u v करेंगे और v को आप u v करेंगे, दोनों को अलग अलग डिवाइड कर देंगे तो u से u कट जाएगा, यहाँ v से v कट जाएगा, यहाँ बचेगा वन अपॉन v, यहाँ बचेगा वन अपॉन u, यानी अल्टीमेटली आपके पास क्या बचेगा भाई, ये बचेगा यहाँ वन अपॉन we और यहाँ बचेगा वन अपॉन यू, ठीक है, और ये आ गया आपका मिरर का फॉर्मूला। ठीक, समझ में आया कैसे आया? ठीक है, ये चीज़ मैं आपको उसमें भी दिखा सकता था, convex mirror में भी, आप चाहें तो convex mirror में भी देख सकते हैं, convex mirror में भी यही फॉर्मूला ही हमारे पास आएगा। ठीक है, अब जरा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कि magnification का फॉर्मूला है, वो हम लोग यहाँ से निकालते हैं, बहुत ही बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं काम करता हूँ magnification का फॉर्मूला समझने के लिए आप बाकी सब चीज़ें याद रखिएगा, मैं इसी से निकाल दूंगा, ठीक है, जो चीज़ें आपके पास हैं। देखो जो भी चीज़ हम लोग के पास हैं वो क्या क्या है, पहले यहाँ देखो। देखो हमारे पास A B upon A dash B dash था ना, A B upon A dash B dash, और यहाँ पर जो हम, आप याद कीजिए पीछे जाके देखिए, वहाँ मैंने दूसरा ट्रायंगल जो लिया था, ये वाला ट्रायंगल और ये वाला, वहाँ आपने A B upon A dash B dash को हम लोग यू के U, U by B V के बराबर प्रूफ किया था, याद करिए, किया था ना। तो उस यानी कि अगर ये दो ट्रायंगल लेते हैं तो यहाँ पर A B upon A dash B dash मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, ये Mirror formula क्लियर हुआ आपको, मैं ये हटा दे रहा हूँ। देखिए ए बी फिर से इन्हीं ट्रायंगल में देखिए, यानी कि A dash B dash P में, ए बी पी में और A dash B dash P में, यानी ए बी पी में एंड ए डैश, फिर से कर दे रहा हूँ, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। हमने ये प्रूफ किया है कि A B over A dash B dash, ठीक है, is equal to A B over A dash B dash is equal to what, is equal to this length, यानी कि A P over A dash P, और ए पी को हमने लिखा था, याद करिए, you sign के साथ लिख लिया, और ए डैश पी को वी लिखा था साइन के साथ, साइन ऊपर नीचे माइनस था तो काट गया, आपस में कट के वन हो गया। ए बी है क्या वैसे, ऑब्जेक्ट की लेंथ है, और ए डैश बी डैश क्या है, इमेज की लेंथ है, ठीक है। अब ये एक बात का जरूर ध्यान रखना कि इनको विथ साइन रखना है आपको। तो ए बी जो हम लोग मेजर कर रहे हैं वो इस एक्सेस के ऊपर मेजर कर रहे हैं, तो ये पॉजिटिव है, और ए डैश बी डैश जो है इस एक्सेस के नीचे मेजर कर रहे हैं, यानी ए बी वैसे है क्या हमारी, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, ए बी हमारा वहाँ दिख रहा है, हाँ ठीक है, यहाँ दिख रहा है। ए बी को मैं लिख सकता हूँ, ए बी को मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ हटा के, यही तुम्हारी ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ऑब्जेक्ट की लेंथ है। ओ क्या है हमारा, ऑब्जेक्ट की लेंथ, और ए डैश बी डैश है हमारा इमेज की लेंथ। ये पॉजिटिव है लेकिन इमेज की length A dash B dash negative है, ठीक है।
तो इसको बीच में हटा दो, तो यानी कि ये बराबर है आपस में। इसको और पास करके लिख लो, यानी ये I by O is equal to U by V है। इसी का रेसिप्रोकल ले लो, यानी मैं ये भी कह सकता हूँ O by I is equal to U by V और I by O is equal to V by U, ठीक है। I by O is equal to V by U और ये नेगेटिव में है। देखो यार, image with respect to object कितनी बढ़ी या कितनी घटी, ये है क्या आई बाई ओ? ये फॉर्मूला है मैग्निफिकेशन का, this is the formula of magnification. क्या है भाई ये मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला है। इसी चीज़ को हम लोग मैग्निफिकेशन भी कह सकते हैं, ठीक है। इस चीज़ को मैं मिटा दे रहा हूँ, ये चीज़ यही हमारी जो चीज़ है, इसी को हम लोग मैग्निफिकेशन कहते हैं, एम, ठीक है। तो मैग्निफिकेशन हमारे पास जो आया है, ठीक है, मैग्निफिकेशन क्या आया है मेरे पास, I by O is equal to V by U. चाहे आई बाई ओ करो चाहे we by you करो, ये सब मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले हैं। यानी मैग्निफिकेशन एक्चुअली ये बताता है हमें कि इमेज की लेंथ ऑब्जेक्ट, मतलब इमेज की डिस्टेंस ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस के रिस्पेक्ट में कितनी बड़ी छोटी है, या इमेज की length with respect to object की लेंथ कितनी बड़ी छोटी है। अगर आई बड़ा है ओ छोटा है तो हम मैग्नीफाइड कहेंगे, हमारी इमेज मैग्नीफाई हो गई, बड़ी हो गई है। और अगर आई छोटा होगा ओ बड़ा होगा, यानी इमेज छोटी है तो वो डिमिनिश्ड होगी। तो आई जब भी ये वैल्यू जो है, साइन मत देखो, साइन की भी वैल्यू बताता हूँ, जब भी ये वैल्यू आई बाई ओ वन से बड़ी हो तो इसका मतलब इमेज मैग्नीफाई हुई है। लिख लीजिए कहीं पे, write it down somewhere, it's very important thing I am telling you. और जब भी ये वैल्यू वन से छोटी हो तो इसका मतलब इमेज डिमिनिश्ड हुई है, इमेज छोटी हुई है। तो मैं ये लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, whenever m is greater than 1, only we are talking about the magnitude of m, okay, whenever magnitude of m is greater than 1, इसका मतलब ये है कि ये मैग्नीफाई हुआ है, ठीक है। और अगर यानी केवल हम मॉड की बात कर रहे हैं, केवल मॉडुलस की, मैग्नीट्यूड की, हम ऐसे भी लिख दे रहे हैं, अगर m greater than 1 है, ऐसे देख लीजिए, अगर m greater than 1 है तो मैग्नीफाई हुई है, और अगर m लेस देन 1 है, लेस देन का वन, वन का मतलब नेगेटिव की बात नहीं हो रही है, अभी ध्यान रखिएगा, 1 से छोटा यानी 1 से और 0 के बीच में अगर है, यानी 0 और 1 के बीच में है, यानी m 0 से बड़ा है और 1 के बीच में है, जब ये होगा तो डिमिनिश्ड हुई है, छोटी हो गई है, ठीक है, नेगेटिव नहीं होना, इसे याद रखिएगा। अभी हम साइन की बात नहीं कर रहे हैं, अभी केवल मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं। अब हम लोग साइन की बात करते हैं। अगर मैग्नीट्यूड जो भी आ रहा है 1 है, अगर इसके साथ साइन लगा है तो इसका क्या मतलब, पहले साइन समझिए। अगर कहीं पर magnification पॉजिटिव आ रहा है तो इसका मतलब ये है यार, सिंपल समझिए, magnification मतलब पॉजिटिव का मतलब ये हो गया कि ऑब्जेक्ट जो भी है वो ऊपर की ओर बन रहा है, बड़ा मान लेते हैं। अब इस चीज़ों को समझिए, अगर कहीं पर ये वैल्यू, आई होप ये बात सब पहले समझ में आ गई, इतना पहले मिटा दे रहा हूँ, ठीक है, आगे की बात हम लोग बाद में करेंगे। इतना फॉर्मूला क्लियर हुआ आपको? इतना फॉर्मूला क्लियर हो गया है। तो अभी magnification का मतलब मैं समझाऊंगा जब मैं न्यूमेरिकल डिस्कस करूंगा, तो कुछ ज़रूरी बातें मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बातें समझाने वाला हूं, इसलिए वीडियो को बहुत खास और आखिरी तक फॉलो कीजिए और अगले वीडियो में बहुत काम की बातें होने वाली हैं। Very important things are going to be discussed in that particular video. उसमें कुछ खास ज़रूरी बातें मैं बताऊंगा, वो आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, कि magnification बड़ा छोटा प्लस माइनस का क्या अलग-अलग मतलब होता है, क्योंकि ये सॉल्व करने में ये बहुत ज़रूरी काम आने वाला है, ठीक है। पहले मैं मेरा magnification का और एक जो फॉर्मूला हमारे पास ये आ गया, तो m is equal to minus I by O is equal to V by U, ये आप नोट कर लीजिए, इतना नोट कर लिया है। तो ऐसा है, मैं सब मिटा दे रहा हूँ और एक दो फॉर्मूले magnification के और आते हैं, पहले मैं उनको भी डिराइव कर दे रहा हूँ, ठीक है। इतना पहले मैं मिटा दे रहा हूँ, इतना मैं रब आउट कर दे रहा हूँ, और अब जो दो फॉर्मूले मेरे पास और magnification के आने वाले हैं मैं उसको डिस्कस कर रहा हूँ। देखो, देखो तो magnification मेरे पास आ गया है minus V by U is equal to I by O, ठीक है। ये फॉर्मूला बड़े काम का है, इनको याद रखो। अब देखो जरा ये वाले इक्वेशन में आओ, one upon F is equal to one upon V plus one upon U. अगर इस इक्वेशन में आप वन अपॉन यू कॉमन ले लें तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वी बाई यू, सॉरी ये हो जाएगा you by we और ये हो जाएगा वन। कैसे पता लगा कि मैंने सही कॉमन लिया है? आप इसको अंदर मल्टीप्लाई करके देखिए दोनों से, एक बार इससे एक बार इससे, यही अगर आ रहा है तो इसका मतलब आपने सही लिया है, है ना। आपने यू नीचे से कॉमन ले लिया तो यहाँ तो नीचे यू है नहीं, तो जब ऐसा कुछ होता है कि जो हम ऐसा कॉमन ले रहे हैं जो नहीं हो वहाँ पे, तो वो चीज़ हम लोग डिवाइड में रख देते हैं, यानी उ-, उसके ऊपर नीचे, अगर ऊपर से कॉमन लिया है तो नीचे लगा देते हैं वहाँ पे, नीचे से लिया है तो ऊपर लगा देते हैं। अब देखो दोनों को मल्टीप्लाई करोगे ना, यू यू कट जाएगा, ये वन अपॉन वी हो जाएगा, और जब one upon U plus one से मल्टीप्लाई होगा तो वन अपॉन यू हो जाएगा, ठीक है। ये बात समझ में आई आपको, इतनी बात क्लियर हुई। अब देखो जरा इन दोनों को ले लो यार, m is equal to minus V by U, तो जरा रेसिप्रोकल ले लो, तो u बाय we को आप लिख सकते हैं माइनस वन अपॉन एम लिख सकते हैं ना, माइनस मल्टीप्लाई कर लीजिए तो minus M is equal to V by U, तो one upon M is equal to U by V, U by V की जगह ये रख दीजिए यार, तो one upon F is equal to one upon U, और इसकी जगह लिखा आपने one upon M plus one.
ठीक है, चाहो तो इसको one minus one upon M भी लिख सकते हो, लिखने का तरीका है, इसको ऐसे लिख लो one minus one upon M, क्या फ़र्क पड़ता है, एक ही चीज़ है। ठीक, अब क्या करो यार, सॉल्व कर लो, one upon F is equal to one upon U, LCM ले लिया आपने तो M minus one upon M हो गया ये। ठीक है, या फिर एक काम करते ही इसको, इसको सॉल्व कर लो। देखो यार इतना आ गया, इसको सॉल्व कर लीजिए। सॉल्व कैसे करेंगे, यू को इधर ले आओ तो U by F is equal to one minus one upon M, तो वन अपॉन एम इधर ले आओ, इसको उधर ले जाओ, तो यानी इसको ऐसे लिख सकते हैं, ये इधर अगर आ जाएगा, या मैं ऐसे लिख दे रहा हूँ, चलें दिक्कत नहीं होगी, one upon M is equal to one minus U by F. ठीक है, ये इधर ले आए तो one upon M is equal to LCM ले लिया F minus U upon F, तो एम को क्या लिख सकते हैं आप, एम को लिख सकते हैं, रेसिप्रोकल ले लीजिए इसका, तो F upon F minus U. ठीक है, ये बात समझ में आई आपको? तो ये मैग्निफिकेशन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और फार्मूला है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ पर केवल मैग्निफिकेशन, फोकस और ऑब्जेक्ट की लेंथ दी है, इमेज से मतलब नहीं है मुझे। तो जब कभी ऐसा कोई केस आए, whenever you get a case in which the image length is not in concern, only object length, focus and magnification is there, then we can use this formula to solve out the formula. Okay, इसी प्रकार से एक फॉर्मूला और बन सकता है। इतना दिख लिया तो मैं इसको मिटा देता हूँ, वापस यहीं पे चलता हूँ, वापस यहीं पे चलता हूँ, इतना मिटा दे रहा हूँ। एक और फॉर्मूला देखो कैसे बनाते हैं हम लोग, बहुत सिंपल है। देखो अगला फॉर्मूला देखो, one upon F is equal to one upon V plus one upon U. अब एक काम करो यार, यहाँ पे अब की बार वन अपॉन वी कॉमन ले लो, अब की बार यू हटा देते हैं, तो ये बचेगा one plus V by U हो जाएगा ना। चाहो तो मल्टीप्लाई करके देखो यही आ रहा है कि नहीं ऊपर वाला। फिर ऐसा करो one upon V one plus V by U को आप लिख सकते हैं माइनस एम, तो लिख लो वन माइनस एम डायरेक्ट, क्योंकि ये वाली चीज़ डायरेक्ट we by you को M is equal to minus V by U, तो V by U is equal to minus M. Okay, तो ये क्या है भाई आपका वन अपॉन एफ, ये वी को इधर ले जाओ तो V by F is equal to one minus M. ठीक है, तो एम को उधर ले जाओ, इसको उधर ले जाओ, तो m is equal to M उधर ले आए और उसको ले गए तो one minus V by F, solve कर लो यार, एलसीएम ले लो तो F minus V upon F, तो एम की वैल्यू ये भी ली जा सकती है। ठीक है, ओके, ये फॉर्मूला क्लियर हुआ आपको। तो ये वो सब रिस्पेक्टिव फॉर्मूले थे। देखिए यही चीज़ Mirror formula convex mirror बना के भी मैं बना सकता था। मैं आपको छोटा सा आइडिया देता हूँ, वो आप अपने से करिए। ये जो Mirror formula हम लोगों ने अभी concave मिरर का बनाया है, मैं आपको ये, ये असाइनमेंट देता हूँ, you can do it by your own, it's very easy. कि अगर ये convex मिरर होता तो convex mirror में हम लोग Mirror formula जो हम लोगों ने डेराइव किया वो कैसे करते हैं। कोई ऑब्जेक्ट यहाँ रखते हैं, ठीक है, तो आपको पता है कि अगर ये इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर है यहाँ पे कहीं, इसके आधे पे फोकस होगा, तो जो रे ऐसे जा रही है वो टकराने के बाद ऐसे चली जाएगी, ठीक है, और दूसरी रे पोल से भेज देते हैं हम लोग, तो वो जितना एंगल बनाते हुए जा रही है उतना ही एंगल बनाते हुए चली जाएगी, ठीक है। पीछे प्रोड्यूस करेंगे तो यहाँ बनेगी इमेज आपकी, ठीक है। वही काम करना यार, इसको ए बी नाम दे दो, इमेज को आप ए डैश बी डैश नाम दे दीजिए, ठीक है। ये वाली लेंथ आपकी ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हो गई, ये वाली लेंथ आपकी रेडियस ऑफ कर्वेचर हो गई या टू टाइम्स फोकस हो गई, ठीक है। ये वाली डिस्टेंस आपकी वी हो गई, ठीक, आ गया सब कुछ। कौन-कौन से ट्रायंगल लेने मैं आपको समझा दे रहा हूँ। एक काम आप और कर सकते हैं, वो ये कर सकते हैं कि सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ जो लाइन जा रही होगी वो सीधे रिफ्लेक्ट हो गई होगी, तो ऐसे दिखा सकते हो, ऐसे दिखा के और उसके बाद ऐसे करते हो यहाँ दिखा दो, ठीक है। तो एक काम करना तुम यार, इसको नाम दे दिया आपने सेंटर ऑफ कर्वेचर, तो आप ए बी सी एक ट्रायंगल ले लीजिए और A dash B dash C ले लीजिए, इन दोनों को सिमिलर प्रूफ कर दीजिए, तो ये साइड प्रोपोर्शनल होगी इस वाले साइड के, है ना, ये वाली साइड इस वाले साइड के, ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल आपस में प्रोपोर्शनल होंगे, तो उनसे तुम वैसे ही करके ले आना। मैं आपको असाइनमेंट दे रहा हूँ, आप इसे कर सकते हैं। देखिए दो मिनट, मुझे दो मिनट लगेगा, अगर आप देखें तो मुझे दो मिनट लगेगा करने में, मैं चाहे तो आपके लिए कर देता हूँ। इससे ही Mirror formula और हमारे पास सब कुछ आ जाएगा। देख लीजिए, अगर मैं ट्रायंगल ए बी सी ले लूँ and A dash B dash C ले लूँ, तो ये तो कॉमन हो गया दोनों में। भाई तुमको पता है ना, अगर इस प्रकार से कोई ट्रायंगल बन रहा है तो ये एंगल ये वाले ट्रायंगल का बड़े वाले ट्रायंगल के दोनों एंगल कॉमन है, इसके साइड ये वाली साइड है और बड़े वाले में ये वाली साइड है, ये प्रोपोर्शनल होंगी, यानी मैं लिख सकता हूँ A B upon A dash B dash हो जाएगा प्रोपोर्शनल। उसी प्रकार से ये वाला एंगल ये वाले एंगल के बराबर होगा, तो बड़े वाले ट्रायंगल में ये साइड है जिसको आप ए सी लिख सकते हैं ये, और छोटे वाले ट्रायंगल में ये, इसको आप ए डैश सी लिख सकते हैं। अब ए सी को क्या लिख सकते हो भाई, ए सी को लिख सकते हो ये वाली डिस्टेंस प्लस ये वाली डिस्टेंस, ये वाली डिस्टेंस क्या है आपकी यू है, लिख लो यू, जिसको माइनस के साथ लिख लेना। पहले आप ऐसे लिख लीजिए, ये हो जाएगा आपका, ये अगर ये पोल है तो A P plus P C लिख लो अपॉन ए डैश सी, तो ए डैश सी को आप क्या लिख सकते हैं भाई, ये वाली लेंथ को, तो ये वाली लेंथ को ये वाली लेंथ माइनस ये वाली लेंथ लिख सकते हैं, ये वाली लेंथ, यानी आप उसको लिख सकते हैं P C minus A dash P लिख सकते हैं ना। अब A P plus P C क्या है, ए पी आपका यू है, साइन के साथ रख दो, माइनस पीसी देखो ये लेंथ है और ये पॉजिटिव, ये मिरर से राइट में तुम मेजर कर रहे हो तो ये पॉजिटिव होगी, तो पीसी आपकी जो लेंथ है वो टू टाइम्स एफ है, तो उसको आप टू टाइम्स एफ ही लिखिए पॉजिटिव में, ठीक है। इसी प्रकार से पीसी फिर से वही बात है, टू टाइम्स एफ है, पॉजिटिव ही लिखना है मुझे, ठीक। और माइनस ए डैश पी, अब ए डैश पी ये इमेज की लेंथ है और ये भी पॉजिटिव है, तो इसको वी लिख देते हैं केवल, उसमें हम लोग प्लस माइनस प्लस लिखेंगे, है ना, इसलिए इसलिए इसका माइनस माइनस ही रहेगा यहाँ पे, क्योंकि वी हमारा पॉजिटिव ही आ रहा है। इतना आ गया। दूसरा ट्रायंगल यार ये ले लो, ट्रायंगल ए बी पी, ये वाला ट्रायंगल और ये वाला triangle, and A dash B dash P, क्योंकि हमको बार बार इन दोनों को रिलेट करना है ना यार, ए बी और ए डैश बी दोनों ट्रायंगल में आने चाहिए, ऐसे कौन से दो केस लोगे जहाँ दोनों बार बार आएंगे। तो यहाँ पे देखो यार फिर से वही बात है, सिमिलर है, ये नब्बे डिग्री ये नब्बे डिग्री, ठीक, ये बात समझ में आई आपको। और ये एंगल और ये एंगल तो ऐसे ही बराबर है, चूंकि angle of incidence is equal angle of reflection, और ये एंगल और ये एंगल आपस में वर्टिकली अपोजिट है, ये ये बराबर है, ये ये बराबर है, तो ये ये बराबर होंगे, तो इसके अपोजिट साइड ये है, इसके अपोजिट साइड ये है, तो प्रोपोर्शनल लिख दिया ना। यहाँ पे हम लोग फिर से लिख सकते हैं A B upon A dash B dash is equal to, अब देखो ये दोनों एंगल आपस में बराबर हैं तो इसके अपोजिट साइड ए पी है, तो लिख लो भाई ए पी, और इसके opposite side A dash P है। ए पी क्या है, डायरेक्टली आपका यू है, माइनस में लिख लिया, क्यों लिख लिया आप समझ जाएंगे, नेगेटिव है, और ए डैश पी आपकी वी है और वो पॉजिटिव है, तो ये आ गया भाई। यहाँ पे A B upon A dash B dash minus U by V है, और यहाँ पे A B upon A dash B dash ये इतना है, तो इन दोनों को आपस में इक्वेट कर दो and you will be getting the answer. Shall I equate it for you, shall I कर दूँ? चलो अच्छा कर देता हूँ मैं, मैं इसको रब कर दे रहा हूँ, अब यहीं पे कर दे रहा हूँ मैं, देखो दो मिनट लगेगा मुझको, ठीक है। इसी प्रकार से देख लीजिए अभी कर दे रहा है। Minus U by V is equal to minus U plus two F upon two F minus V, cross multiply करो तो ये हो जाएगा माइनस यू और two F minus V is equal to V minus U plus two F, cross multiply करो माइनस टू एफ यू, अब हो, अब, अब मल्टीप्लाई करो मतलब टू एफ यू और ये minus minus plus U V is equal to ये हो गया माइनस यू वी और प्लस टू एफ वी, ठीक है। ये यू वी इधर ले आओ, ये उधर ले जाओ, तो ये हो जाएगा टू टाइम्स यू वी, तो यू वी टू टाइम्स हो गया, और ये जब उधर जाएगा तो two F U plus two F V, यहाँ टू एफ कॉमन ले लो तो ये हो गया यू प्लस वी, वही सेम चीज़ आ गई ना, और यहाँ तो टू यू वी है ही, टू टू आपस में काट दो भाई, फिर यू वी को वहाँ डिवाइड कर दोगे और वही सिचुएशन आ जाएगी, यही फॉर्मूला वन अपॉन ये आ जाएगा one upon V plus one upon U is equal to one upon F, ठीक है। तो यहाँ भी Mirror formula आ गया। Mirror formula लाने के दो तरीके हैं, अब जल्दी से मैं इसको रब कर रहा हूँ। अब ये फॉर्मूलेज मेरे पास आ गए हैं, अब हमें केवल क्वेश्चन डिस्कस करना है, ठीक है। जो खास खास फॉर्मूले हमारे पास आ गए हैं वो कौन-कौन से, मैं एक बार फिर से रिकैप करा दे रहा हूँ आपको, और उसके बाद हम लोग क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। What are the formulas we got? हमारे पास Mirror formula आ गया one upon V plus one upon U is equal to one upon F, ठीक। magnification आ गया है I by O is equal to minus V by U, ठीक। और आ गया है हमारे पास magnification का F minus V upon F, और शायद में ये भी आ गया है F upon F minus U, ठीक है। अब जो कुछ खास बात बता रहा हूँ उसको ध्यान से नोट कर लो, अगले वीडियो में मैं बहुत खास बात बताने वाला हूँ, उसको बहुत फॉलो करना है। पहले इतनी चीज़ें आप जान लीजिए। देखो भाई, ऐसा है, mirror equation सॉल्व करने में लेफ्ट राइट तो तुम समझ ही गए हो, लेफ्ट में जो चीज़ है वो नेगेटिव, राइट में जो है नेगेटिव, ऊपर जो है पॉजिटिव, नीचे जो है नेगेटिव। कुछ भी किसी प्रॉब्लम में पूछा है तो जो क्वांटिटी आपको न्यूमेरिकली दी हुई है, what ever the quantities आपको दी हुई है, तो उनको विद साइन रखो तुम। अब तुम्हारे क्लियर होगा concave मिरर है। अब देखो खास खास चीज़ें क्या, अगर concave मिरर होगा तो concave मिरर में जो उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है और जो उसका फोकस होता है वो सब अंडरस्टूड है कि वो नेगेटिव होता है, ठीक है ना, वो नेगेटिव होता है। और convex मिरर होता है तो convex मिरर में उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर, उसका फोकस पॉजिटिव होता है। यू दोनों ही केस में नेगेटिव होते हैं, ये खास खास चीज़ें हैं, लिखते जाइए। यू दोनों जगह नेगेटिव होगा, यू हमेशा हम लोग नेगेटिव साइड ही रखते हैं। और इमेज डिपेंड करती है, concave मिरर में सारे केस में इमेज नेगेटिव आती है, एक केस में इमेज पॉजिटिव भी आ जाती है। जब फोकस और पोल के बीच में होता है तो जो राइट में बनती है वर्चुअल इमेज वो पॉजिटिव होती है। ये बात समझ में आई। कॉन्वेक्स में सारी जो इमेज है वो पॉजिटिव होती है, वो आपने देखा ही है। कॉन्वेक्स के कुछ केसेस और भी हैं जो कॉम्पिटिटिव में मैं डिस्कस करूंगा when I am going to discuss the question of, uh, या question levels of NEET and JEE level, then they I would be discussing some of the cases over there. तो एक बात याद रखो, अगर magnification का मतलब क्या होता है ये भी मैं थोड़ा समझा दे रहा हूँ इतना तो। अब मान लेते हैं जैसे concave मिरर है, तुम जानते हो उसका फोकस नेगेटिव होता है, लेकिन यार फोकस दिया नहीं है, ध्यान सुनो मेरी बात, फोकस नहीं दिया है, तुमसे फोकस पूछा है उसने, इंस्पाइट कि तुम जानते हो नेगेटिव होता है तो तुम फोकस नेगेटिव नहीं लोगे, क्योंकि फोकस ही तो पूछा है उसने। तुम सॉल्व करो बाकी चीज़ों चीज़ें दी हुई हैं साइन लेके, जो भी न्यूमेरिकल क्वांटिटी दी है, जो यू दिया है, जो वी दिया है, उनको साइन के साथ लो, अपने आप फोकस तुम्हारा नेगेटिव आंसर आएगा ही आएगा, जो ये क्लियर करेगा कि आंसर ठीक आ रहा है। तो जब तक वो क्वांटिटी की वैल्यू ना दी हो, इंस्पाइट की you know that it is negative, it is positive, but still you are not going to put it with sign until and unless the numerical value of it is given. जब न्यूमेरिकल वैल्यू मान लो वी दिया है तुमको, तब तुम रखो पॉजिटिव नेगेटिव, जो दिमाग लगा के जो तुम्हारी इमेज फॉर्मेशन याद है सोच के रखो। सवाल करते वक्त मैं समझा दूंगा क्या मतलब है। मैग्निफिकेशन की भी बात समझिए। देखिए मैग्निफिकेशन जो होता है, अगर कहीं पे आ रहा है प्लस फोर बाई थ्री और कहीं आ रहा है माइनस फोर बाय या माइनस टू आ रहा है मान लेते हैं, क्या मतलब है इसका? या इसको भी होल नंबर में रख देते हैं ताकि समझ में आ जाए। मान लेते हैं प्लस टू आ रहा है। देखो इस चीज़ का मतलब है, पहली चीज़ केवल ये देखो, इसका मतलब ये है कि जो इमेज है वो दो गुना बड़ी है ऑब्जेक्ट से, मैंने ऐसा कहा था। और प्लस ये दर्शा रहा है कि वो इमेज ऊपर बन रही है। अब ऊपर आपको पता है वर्चुअल और इरेक्ट इमेजें बनती हैं, आपको खट से आइडिया लग जाएगा कौन सा केस है। ये बहुत ही बेनिफिशियल है and this is very informative as well. Minus ये दर्शा रहा है, तू तो यही बता रहा है कि इमेज बड़ी है, पर यार इमेज बड़ी ऊपर भी हो सकती है, इमेज बड़ी नीचे भी हो सकती है। माइनस दिखाता है कि वो मैग्निफिकेशन नीचे वाला है कि ऊपर वाला है, और मैग्नीट्यूड बताता है, मान लो कहीं पर आपकी मैग्निफिकेशन की वैल्यू आती प्लस ज़ीरो पॉइंट फाइव। अब देखो इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है कि इमेज तुम्हारी छोटी है, इमेज तुम्हारी ऑब्जेक्ट की पॉइंट फाइव टाइम्स है, हाफ है, लेकिन प्लस ये दिखा रहा है कि बन ऊपर ही रही है वो। अब आपको पता है कॉन्वेक्स में ऐसा केस होता है, कॉन्वेक्स में ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में इमेज छोटी बनती है लेकिन बनती ऊपर ही है। तो ये प्लस का मतलब क्या बता रहा है आपको कि मैग्निफिकेशन ऊपर है कि नीचे है। मैग्निफिकेशन का अमाउंट बताएगा कि कितना बड़ा या छोटा है। वन से बड़ा है तो इसका मतलब इमेज बड़ी है, वन से छोटा है तो इमेज छोटी है। प्लस का मतलब ऊपर की ओर, माइनस का मतलब नीचे की ओर। अगर ये माइनस हाफ होता तो इसका मतलब नीचे बन रही है इमेज, और नीचे इमेज रियल और इन्वर्टेड होती है। सब बहुत इन्फॉर्मेटिव है। जब क्वेश्चन करूंगा तो उसको आप ध्यान से देखिएगा, उसमें सारी बातें आपको अच्छे से क्लियर होंगी। ओके।